देखिए CPU cache ने टेप का memory रहता है वो कैसे work करता हूँ देख लेते हैं यहाँ पर कहता है यहाँ पर जो भी जो copies है data की जो commonly use किया जाता है CPU क्या करता है वो CPU cache memory में save करके रख देता है जब उसको data requirement रहेंगा तो CPU क्या करेंगा automatically cache memory से वो data ले लेंगा ठीक है उसको बेसिक एक्जाम पर क्लियर करते है जैसे सबस्थ आपको cache का need है सबसे पहले चेक करेंगे आपको wallet चेक करेंगे है ना wallet में cash नहीं मिला दें go for the आप कहा जाएंगे cupboard में चेक करेंगे तो वहां नहीं मिला तब जाएंगे आकरी में bank में उसी तरह CPU को भी जो data का need रहता है सबसे बदे वो चेक करेंगा cache memory में ठीक है then go for the RAM जो primary memory में चेक करेंगा then last week go for the hard disk इस तरह से work होता है I hope player is example से